हेलो फ्रेंट्स पाइफन के इस जिवाई टूटर्र में आपका स्वागत है और आज मैं आपको बताऊँगा कि पाइफन में चेक बटन कैसे बनाते हैं और उसकी कुछ बेसिक प्रॉपरिटीज उन्हें यूज करना होता हूँगा और पीची पर कोड क्लिक के भी आपको दि होती है when text property जो कि अपकी यहां पर है जैसे यह check boxes हैं आपको कुछ जिसमें आप सिंगल सेलेक्ट कर सकते हैं buttons को या options को चेक कर सकते हैं button को disable कर सकते हैं okay with आपकी जो है button की width क्या रखनी है आपको वह change कर सकते हैं यहां से variable जो इसकी state होगी वह आप इक वैरीयवल में store कर सकत जो इसकी state होगी वो checked होगी या un checked होगी यानि कि zero होगी या one होगी वो आप एक variable में store करके उसे access कर सकते हैं state, state का मतलब ये button आपके disabled है कि enabled है, okay, तो आप state change कर सकते हैं, select, deselect, अगर आपको checked करना है तो आप select call करेंगे method और अगर आपको unselect करना, unchecked करना है तो आप deselect call करेंगे, अब हम देखेंगे की, थोड़ा सा code देखेंगे की, कैसे code लेखते हैं इसका, और किस तरीके से method and properties को use करते हैं, okay, तो चलिए start करते हैं, सबसे पहले हम import करेंगे, import, tk enter, module, as, जो aliasing कर सकते हैं आप इस तरीके से, इसको कोई नाम दे सकते हैं, इस module को, अब यहाँ पर master window create करेंगे, सबसे पहले, master equals, जो है, आप जी वाई, dot, इसका, प्रस्टक्त करेंगे, जिसे main window बन जाए गया, कि यह, और master.title set कर सकते हैं, इसके उपर, title में आप देख सकते हैं, check button, इस तरीके से इसके बाद जो है, हम create करेंगे, अपनी check button, check button किस तरीके से create करेंगे, इसके लिए variable ले लेंगे, कोई भी check button के लिए, मैंने cb, check button, equals, gy, dot, इसका method call करेंगे, check button, और, जो हैसका text, text आप जो भी देना चाहें, check, okay, इसके width, 20, variable, variable में आपको यहाँ पर जो कोई, numeric variable देना है, okay, integer variable देना है, तो आप integer variable देना है, तो आप integer variable क्रिएट करेंगे, मैं दिखाता हूँ भी आपको, कोई भी variable, num, और इसके state दे सकते है, state is equal to, आप दे सकते है, अगर disable कर रखने है, तो आप disable, इस तरीके से, आप button create करेंगे, variable किस तरह से करेंगे, create, यह हमारा एक integer variable है, और जो है, method call करेंगे, int where, इस तरीके से कि integer variable का object create हो जाएगा, उस variable को यहाँ कर लूज करना है, जो इसको control करेंगा, इस आपकी chat button होगी, उसकी जो states होगी, उनको hold करेंगा, अब अगर आपको इस button को select करना है, तो आप select method call करेंगे, select, और अगर deselect करना है, तो आप करें, cv.deselect, इस तरीके से आप जो है, जो है, अपनी check boxes बना सकते हैं, और last में तो आपको पताएए, master.mail.link, call करना है, जिस से आपकी जो UI, डिस्प्ले हो जाए, main window पर, और अब हम चलते हैं, PC पर, और वहाँ पर मैं आपको code करके दिखाऊँगा, किस तरीके से जो है, check buttons, code हम लिखते हैं, किस तरीके से हमने बनाते हैं, करक्राई आपको जाको थांप। कर दो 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 आओ कर दो दो कि अ कर दो दो की भाल कर दो फुड़ा ओना का इप तो की बाल कि अ अ आ झाल कि अगले टो कर दो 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 बुपनो हुए कर दो बुब टो प्रूपी बस्टी कुछ ऑमें 2 पौन झाल करिंख़ कर दो करता है कर दो झाल झाल